Welcome to Bloggingify guys और इस वीडियो में मैं आप सभी लोगों को बताने वाला हूं कि कैसे आप अपने वर्डप्रेस ब्लॉग या वेबसाइट का जो भी डेटा है वो आप कैसे माइग्रेट कर सकते हो, ट्रांसफ़र कर सकते हो। सो, अगर आप अपना डोमेन चेंज करते हो या होस्टिंग चेंज करते हो तो ऐसे में क्या होता है, आपको अपने डेटा को माइग्रेट करना रहता है। यानी आप किसी और होस्टिंग पे पहले होस्ट थे, मान लो आप पहले क्लाउड बेस पे होस्ट थे, अब आपको ब्लू होस्ट पे जाना है, अपनी वेबसाइट को ब्लू होस्ट पे लेके जाना है, तो आपको ऐसे में डेटा ट्रांसफ़र करना रहता है। पूरी वेबसाइट वहाँ पे कॉपी ले जाके पेस्ट मारनी रहती है। ओके, सो ऐसा आपको कैसे करना है वो इस वीडियो में मैं आपको क्लियर बताऊंगा और पूरा कंप्लीट ट्यूटोरियल रहने वाला है। आराम से वीडियो को देखना, सब कुछ आपको क्लियर समझ में आ जाएगा। सो चलो गाइस, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। चैनल पर नए हो तो चैनल को आप लोग सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कर देना। बाकी मैंने बहुत सारी ऐसी यूज़फुल इन्फॉर्मेशन आप लोग के साथ शेयर करी है वीडियोस में, सो इनको आप चेकआउट कर सकते हो। सब कुछ मैंने बताया हुआ है कि कैसे वर्डप्रेस का यूज़ करना है, एक एक छोटी सी छोटी चीज़ मैंने यहाँ पे बताई हुई है, सो इसको आप लोग चेकआउट कर सकते हो। बाकी अगर आपको कोई प्रॉब्लम आ जाती है तो आप कमेंट सेक्शन में लिख देना, मैं आपकी हेल्प करने की कोशिश करूँगा। ओके, सो चलो वीडियो को स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कैसे आपको अपना जो डेटा है वर्डप्रेस ब्लॉग या वेबसाइट का वो माइग्रेट करना है, या बोल सकते हैं कैसे आपको होस्टिंग वगैरह जब आप चेंज करते हो तो डेटा आपको कैसे दूसरी होस्टिंग पे शिफ्ट करना है, वो भी चीज़ सेम ही रहने वाली है। ओके, सो चलो वीडियो को स्टार्ट करते हैं और यहाँ पे जो भी मैं प्रोसेस बताऊंगा एक प्लगइन के थ्रू बताऊंगा और ये भाई बहुत ही ज़्यादा सिंपल है, आप वन क्लिक में ये चीज़ कर सकते हो। ओके, बस आपका थोड़ा डेटा वगैरह जाएगा, वो भाई आप फाइल्स ट्रांसफ़र करोगे तो वैसे भी जाएगा, बट सारी चीज़ें आपकी एग्जैक्ट कॉपी पेस्ट हो जाएंगी। सो अब चलो वीडियो को हम लोग स्टार्ट कर लेते हैं। तो सबसे पहले मैं आप लोग को दिखा देता हूँ, ये डेमो साइट है, ठीक है। इसका यूआरएल कुछ इस टाइप का है, मैंने ब्लू होस्ट पे बना रखा है और इसको मैं लेके जाऊँगा इस वाली वेबसाइट पे, ठीक है, test dot bloggingify dot com पे। इसका जो भी डेटा है यहाँ पे देख लो कि कुछ इस टाइप की ये वाली वेबसाइट है, तो इसको मैं लेके जाऊँगा इस वाली वेबसाइट पे। ओके, देख सकते हो यहाँ पे इसमें कुछ भी नहीं है, जैसे हम लोग वर्डप्रेस इंस्टॉल करते हैं सिंपल उसी टाइप का है। ओके, और इस वाले में अच्छा सा डिज़ाइन है, मैंने ऐसे ही भाई एक थीम चिपका ली थी और जो भी डिज़ाइन थी कॉपी कर ली थी। सो यहाँ पे देख सकते हो। ओके, तो यहाँ पे देख सकते हो गैलरी में ये कुछ चीज़ें हैं, यहाँ पे आप लोग ये चीज़ देख सकते हो। ओके, फ्रंट एंड में। ओके, यहाँ पे हम लोग को क्या क्या दिख सकता है, मैं आपको ये चारों पेजेस दिखा देता हूँ जिससे आपको क्लियर हो जाए कि हाँ हर एक चीज़ कॉपी हो जाएगी हमारी, ठीक है। तो आप लोगों ने यहाँ पे देख लिया होगा क्या क्या है इस वाली वेबसाइट में, और इसका मैं आपको बैकएंड भी दिखा देता हूँ। ओके, तो यहाँ पे मैं आपको प्लगइन्स पे लेके चलता हूँ और इंस्टॉल प्लगइन पे आपको लेके जाता हूँ, और यहाँ पे ब्लू होस्ट की तरफ से काफ़ी सारे प्लगइन आ जाते हैं जो कि यहाँ पे होंगे, वो सारे के सारे हमारे इस वाले डैशबोर्ड पे आ जाएंगे, इस वाली वेबसाइट के। ओके, टेस्ट डॉट ब्लॉगिंगीफाई के। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो कुल छः प्लगइन हैं और चार एक्टिवेट हैं, तो ये चारों हमारे इस वाली जगह आ जाएंगे टेस्ट डॉट ब्लॉगिंगीफाई पे। तो चलो प्रोसेस स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले आपको उस वाली वेबसाइट के डैशबोर्ड पे आना है जिसका आपको डेटा ट्रांसफ़र करना है, ठीक है। तो मुझे इस वाली वेबसाइट का डेटा ट्रांसफ़र करना है, इस वाली का। ओके, तो इसके डैशबोर्ड में आपको लॉगिन हो जाना है। मैं आपको इसका फ्रंट पेज ओपन करके दिखा देता हूँ एक बार, जिससे आपको क्लियर हो जाए। ये यूआरएल है इसका। ओके, इस वाली वेबसाइट का जो डेटा है वो हम लोगों को इस वाली वेबसाइट पे लेके जाना है, ओके, इस वाले यूआरएल पे, इस वाले पर्टिकुलर यूआरएल पे, ओके। सो आपको इसका जो डैशबोर्ड है वो ओपन कर लेना है। फिर आपको प्लगइन्स पे माउस ओवर करना है, ऐड न्यू प्लगइन पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको एक प्लगइन इंस्टॉल कर लेनी है जिसका नाम है डब्ल्यू पी माइग्रेशन। तो यहाँ पे मैं डब्ल्यू पी माइग्रेशन लिखता हूँ, ओके। यहाँ पे सजेशन में आ गया, मैंने पहले कर रखा है इस वजह से यहाँ पे दिखा दिया, आपके में नहीं आएगा, आपको पूरी स्पेलिंग टाइप करनी पड़ेगी। सो आपको ये वाली प्लगइन इंस्टॉल कर लेनी है, all in one W P migration, ठीक है। इंस्टॉल कर लेना, इंस्टॉल नाउ पे क्लिक करो, इंस्टॉल होना स्टार्ट हो जाएगा, ओके। वैसे डेटा को माइग्रेट करने के और भी तरीके हैं, आप सी पैनल से भी कर सकते हो, वहाँ पे भी ऑप्शन वगैरह रहते हैं, बट उसमें थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड हो जाता है। यहाँ पे बहुत ही सिंपल है भाई, प्लगइन इंस्टॉल करना है आपको और यहाँ पे एक्टिवेट कर लेना है, एक्टिवेट का बटन आएगा, मैं आपको बता रहा हूँ पैसा वैसा आपको कर लेना है और भाई वन क्लिक में आप कर लोगे, आप खुद सोचोगे भाई इतनी ईजी तरीके से डेटा ट्रांसफ़र हो जाता है। सो, यहाँ पे आने के बाद प्लगइन्स जैसे ही आपका इंस्टॉल हो जाएगा, यहाँ पे आपको एक ऑप्शन दिखेगा all in one W P migration का। सिंपल आपको एक्सपोर्ट वाले बटन पे क्लिक करना है, यानी हम लोगों को अभी डेटा अपना यहाँ पे पूरा डाउनलोड करना पड़ेगा, ओके। सो देखते हैं कितनी एमबी का है, ये हमने ऐसे ही बना लिया था। तो सिंपल आपको एक्सपोर्ट टू वाले बटन पे क्लिक करना है, यहाँ पे ये थ्री लाइन बन के आ रही है, सिंपल क्लिक करो, एक लाइन हो जाएगी। फिर आपको फाइल पे सिलेक्ट करना है या एफटीपी पे डालना चाहो, ड्रॉप बॉक्स या गूगल ड्राइव, जहाँ पे भी आपको अपना डेटा सेव करना है उस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे मैं फाइल एक डाउनलोड कर लेता हूँ, मैं भी रिकमेंड करूँगा कि फाइल ही सिंपल आप डाउनलोड कर लो, ज़्यादा लमझेड़ में मत पड़ो, ठीक है। तो मैं फाइल पे क्लिक करता हूँ और यहाँ पे चेकिंग के लिए जाएगा और यहाँ पे पूरी इन्फॉर्मेशन कलेक्ट होगी। अगर आपकी वेबसाइट में बहुत ज़्यादा पेजेस हैं तो बहुत ज़्यादा यहाँ पे टाइम लेने वाला है ये। बाकी यहाँ पे थोड़ा सा ही है, मैंने बस ऐसे ही थीम वगैरह लगा ली थी, वो मैंने आपको बता ही दिया था। तो कुल सत्तर एम बी का डेटा है, ओके। ये डेटा आपकी फ़ाइल के अकॉर्डिंग होगा, आपकी वेबसाइट में कितना डेटा है उसके अकॉर्डिंग होगा, तो आपको इसको डाउनलोड कर लेना होगा। तो यहाँ पे ये डाउनलोड होना स्टार्ट हो गया है और जैसे ही डाउनलोड पूरा हो जाएगा फिर मैं आपको बताऊंगा कि आपको आगे क्या करना है। तब तक मैं वीडियो को थोड़ा सा रोक लेता हूँ, थोड़ा सा पानी वानी पी लेता हूँ क्योंकि गर्मी बहुत है। सो पानी वानी पी लूँ, फिर मैं आपको बताता हूँ, तब तक ये डाउनलोड हो जाएगा। सो मैं आपको आगे बता दूंगा, ओके। तो गाइस जो भी हमारा डेटा था वो यहाँ पे पूरा डाउनलोड हो गया है। फिर आपको यहाँ सिंपल क्लोज़ कर देना है, या पहले भी क्लोज़ कर सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। अब यहाँ पे आपका पुरानी वाली वेबसाइट का काम खत्म हो गया, आप डोमेन को यहाँ पे शिफ्ट कर सकते हो। मैंने ऑलरेडी कर लिया क्योंकि मैं डोमेन को शिफ्ट करके नहीं दिखाने वाला हूँ। ये चीज़ आप लोग खुद कर सकते हो, मैंने आप लोग को बताया भी है कि कैसे आपको डोमेन को ट्रांसफ़र वगैरह करना रहता है, कैसे आपको डोमेन को लगाना है, ठीक है। फिर आपको इस वाली वेबसाइट पे जहाँ पे आपको डेटा ट्रांसफ़र करना है, जिस भी डोमेन पे आपको अपना डेटा ट्रांसफ़र करना है, पेस्ट करना है, उस वाले का जो डैशबोर्ड है वो आपको ओपन करना है, ओके। और यहाँ पे सेम चीज़ आपको करनी है, प्लगइन्स के सेक्शन पे माउस ओवर करना है, ऐड न्यू प्लगइन पे आपको जाना है और फिर से आपको यहाँ पे डब्ल्यू पी माइग्रेशन वाली जो प्लगइन थी वो आपको इंस्टॉल कर लेनी है, ठीक है। तो यहाँ पे मैं लिख लेता हूँ डब्ल्यू पी माइग्रेशन और यहाँ पे मैं सर्च कर लेता हूँ, ओके। तो हम लोगों ने जो प्लगइन पहले इंस्टॉल करी थी वही आपको वापस से इंस्टॉल कर लेनी है, ओके। तो प्लगइन का नाम था all in one W P migration, ठीक है। ये चीज़ आपको ध्यान से करनी है, आप कोई दूसरी प्लगइन इंस्टॉल मत कर लेना, नहीं तो आपको ऑप्शन नहीं मिलेगा, ओके। सो आपको ध्यान से ये वाली प्लगइन को इंस्टॉल कर लेना है जो आपने यहाँ पे की थी पहले, ओके। तो आपको फिर यहाँ पे एक्टिवेट पे क्लिक कर देना है। बाकी यार बैकग्राउंड नॉइज़ को इग्नोर मारो, और दोपहर में वीडियो बना रहा हूँ तो गली में बाइक वाइक निकल आती हैं, सो कोई दिक्कत वाली बात नहीं, आप इग्नोर मारो इस चीज़ को, और जो मैं आपको बता रहा हूँ उस पर कंसंट्रेट करो, ओके। सो फिर आपको यहाँ पे all in one W P migration का एक ऑप्शन मिलेगा। पहले आपने एक्सपोर्ट पे क्लिक किया था, अब हम लोग डेटा इंपोर्ट कर रहे हैं, तो आपको सिंपल इंपोर्ट पे क्लिक करना है, ओके, इंपोर्ट वाले बटन पे। तो जैसे ही आप इंपोर्ट पे क्लिक करोगे आप यहाँ पे आ जाओगे। आप इस डेटा को यहाँ पे ड्रैग एंड ड्रॉप भी कर सकते हो, ओके। और यहाँ पे अगर आपने इन ऑप्शन में कहीं भी सेव कराया है तो इस पे भी आप क्लिक करके डेटा यहाँ पे अपना माइग्रेट कर सकते हो, इंपोर्ट कर सकते हो, ओके। तो मैंने यहाँ पे सिंपल फाइल में किया था, तो यहीं से मैं इसको ड्रैग एंड ड्रॉप कर लेता हूँ और यहीं पे पेस्ट कर देता हूँ। तो जैसे ही ये आप ड्रैग एंड ड्रॉप करोगे तो आपका जो डेटा है वो प्रोसेसिंग में चला जाएगा, इंपोर्ट होना स्टार्ट हो जाएगा। बाकी यहाँ पे जो टाइम लगेगा वो आपके इंटरनेट कनेक्शन पे डिपेंड रहेगा, क्योंकि अगर आपका इंटरनेट कनेक्शन अच्छा है तो ये जल्दी इंपोर्ट हो जाएगा। बाकी यहाँ पे देख सकते हो मेरा थोड़ा सा स्लो हो रहा है। सो अगर आपका इंटरनेट कनेक्शन अच्छा है तो जल्दी से हो जाएगा। तो यहाँ पे मैं थोड़ा सा फिर से वेट कर लेता हूँ, फिर मैं आपको आगे बताऊँगा कि आपको क्या कुछ करना पड़ेगा, ओके। तो जैसे ही आपका डेटा इंपोर्ट हो जाएगा, यहाँ पे आपके सामने एक पॉपअप आएगा प्रोसीड का, तो सिंपल आपको प्रोसीड पे क्लिक कर देना है और यहाँ पे जो भी प्रोसेस है वो स्टार्ट हो जाएगी। जो भी आपकी चीज़ें होंगी इस वाली वेबसाइट पे, इस वाली वेबसाइट पे, ओके, तो सारी चीज़ें यहाँ पे अप्लाई हो जाएंगी इस वाली वेबसाइट पे। सो यहाँ पे लिख के आ जाएगा your site has been imported successfully. So simple आपको फिनिश पे क्लिक कर देना, ओके। और जैसे ही फिनिश पे क्लिक करोगे आपको एक बार रिफ्रेश कर लेना है अपने इस वाले ब्लॉग को। फिर आपको यहाँ पे अपना आईडी पासवर्ड डालना है और लॉगिन कर लेना है, ओके। जो भी आपने आईडी पासवर्ड डाला है वो आपको डाल देना है यहाँ पे। बाई चांस आपका अगर लॉग आउट होता है तो आपको ये करना है, वैसे लॉग आउट नहीं होगा, यहाँ पे मेरा ज़्यादा टाइम हो गया था तो इस वजह से मेरा लॉग आउट हो गया था, ओके। वैसे आपका लॉग आउट वगैरह नहीं होगा, ठीक है। तो यहाँ पे आप आ जाओगे, ठीक है, आपका सब कुछ यहाँ पे इंपोर्ट हो जाएगा। मैं आपको विजिट साइट कर पे दिखा दे दिखा देता हूँ। यहाँ पे मैं विजिट करता हूँ अपनी साइट पे, तो यहाँ पे देख सकते हो यूआरएल हमारा ये है test dot bloggingify dot com और यहाँ पे इसका फ्रंट पेज देख सकते हो, पहले कुछ अलग टाइप का था, मैंने आप लोगों को दिखाया था। और गैलरी में जाके आप लोग देख सकते हो गैलरी कुछ हमारी इस टाइप की थी। और लोकेशन पे भी आप लोग जाके देख सकते हो कि लोकेशन हमारी किस टाइप की थी, ठीक है। और कॉन्टैक्ट अस वाला जो फॉर्म था वो कुछ इस टाइप का था। तो सारी चीज़ें आपकी डिटो कॉपी हो जाएंगी। बाकी मैंने प्लगइन्स दिखाई थी तो मैं प्लगइन्स आपको वापस से दिखा देता हूँ। तो मैं प्लगइन्स पे जाता हूँ और ऑल प्लगइन्स आपको दिखा देता हूँ कि हमारी कौन-कौन सी प्लगइन्स हैं, ठीक है। तो यहाँ पे क्लाउड बेस पे हमें एक बाई डिफ़ॉल्ट प्लगइन एक्स्ट्रा मिली थी, बाकी सिक्स थी और चार एक्टिव एक्टिव थी, तो यहाँ पे सात आ गई हैं क्योंकि एक हम लोगों को क्लाउड बेस की तरफ से एक्स्ट्रा मिली है, ओके।
सो आई होप आपको गाइस सारी चीज़ें अब क्लियर हो गई होंगी और आपको समझ में आ गया होगा कि कैसे आपको अपना जो डेटा है वो माइग्रेट करना है एक होस्टिंग से दूसरी होस्टिंग में या एक डोमेन से दूसरे डोमेन में या एक ब्लॉग से दूसरे ब्लॉग में। सो, आपको सारी चीज़ें अब क्लियर समझ में आ गई होंगी। तो मिलता हूँ इसमें फिर आप लोगों को नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर। और अगर आपको कोई प्रॉब्लम हो जाती है इसमें तो आप कमेंट सेक्शन मुझसे पूछ लेना, मैं आपकी हेल्प करने की कोशिश करूँगा। ओके।